जैसा कि आप जानते हैं कि Phenolphthalein और मेथिल ऑरेंज सिंथेटिक इंडिकेटर्स होते हैं जिनका यूज एसिडिक या बेसिक सॉल्यूशन की टेस्टिंग के लिए किया जाता है। तो मैंने दो टेस्ट ट्यूब्स के अंदर एसिडिक सॉल्यूशन ले लिया और दो टेस्ट ट्यूब के अंदर बेसिक सॉल्यूशन ले लिया। अब मैं इसको टेस्ट करके बताऊंगा कि Phenolphthalein एसिडिक सॉल्यूशन में किस तरीके से कलर चेंज करता है और बेसिक सॉल्यूशन में किस तरीके से कलर चेंज करता है। पहले मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो Phenolphthalein होता है वो एसिडिक सॉल्यूशन में कोई भी कलर चेंज नहीं करता है, लेकिन बेसिक सॉल्यूशन में वो पिंक कलर का हो जाता है। और उसी तरीके से मेथिल ऑरेंज एसिडिक सॉल्यूशन में रेड रहता है, लेकिन बेसिक सॉल्यूशन में येलो हो जाता है। अब इसको हम परफॉर्म करके देखते हैं। तो मैं सबसे पहले टेस्ट ट्यूब ले लेता हूँ जिसके अंदर मैंने एसिडिक सॉल्यूशन लिया है और इसके अंदर मैं Phenolphthalein को ऐड करके देखूंगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने जैसे इसके अंदर Phenolphthalein को ऐड किया है, इसके कलर में कोई भी चेंज नहीं आया। अब मैं बेसिक सॉल्यूशन के अंदर Phenolphthalein को ऐड करके देखूंगा। जैसा कि आप देख सकते हो, जैसे ही मैं बेसिक सॉल्यूशन के अंदर Phenolphthalein को ऐड करके देख रहा हूं तो इसका कलर क्या हो गया है, पिंक हो गया है। अब मैं मेथिल ऑरेंज को एसिडिक सॉल्यूशन में ऐड करके देखता हूं कि क्या कलर चेंज होता है। जैसा कि आप देख सकते हो कि इसका कलर रेड है, यानी कि हम बोल सकते हैं कि मेथिल ऑरेंज एसिडिक सॉल्यूशन में रेड कलर शो करते हैं। अब हम बेसिक सॉल्यूशन में ऐड करके देखते हैं कि क्या कलर शो होता है। जैसा कि आप देख सकते हो कि बेसिक सॉल्यूशन के अंदर मेथिल ऑरेंज येलो कलर का हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि Phenolphthalein एसिडिक सॉल्यूशन में कलरलेस रहता है, बेसिक सॉल्यूशन में पिंक हो जाता है, मेथिल ऑरेंज एसिडिक सॉल्यूशन में रेड और बेसिक सॉल्यूशन में येलो कलर शो करता है। आई होप ये चीज़ आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसी तरीके से science के और प्रैक्टिकली समझने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। Thank you.